दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा मोबाइल के डेटा को एसडी कार्ड या मेमोरी कार्ड में कैसे ट्रांसफर करें। तो जी हां दोस्तों, अगर आप भी मोबाइल के डेटा को मेमोरी कार्ड में ट्रांसफर करना चाहते हो तो वीडियो में आप शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए, वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। तो मोबाइल के डेटा को एसडी कार्ड या मेमोरी कार्ड में ट्रांसफर करने के लिए सबसे पहले आपको फाइल मैनेजर ऐप को ओपन करना है। फाइल मैनेजर ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मेरे देख सकते हैं डिवाइस स्टोरेज और एसडी कार्ड। तो एसडी कार्ड में डेटा को ट्रांसफर करने के लिए यहाँ से आपको बैक करना है। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बैक किया और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं, देख सकते हैं क्लीन अप का ऑप्शन। तो क्लीन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और सबसे नीचे पे आपको देखने को मिल रहे हैं, देख सकते हैं ट्रांसफर टू एसडी कार्ड, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप डेटा को ट्रांसफर कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपको फाइल मैनेजर में क्लीन अप का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहे हैं तो यहाँ से आपको बैक करना है और आपको सेटिंग्स पे आपको चले जाना है और यहाँ पे आपको स्टोरेज को आपको फाइंड करना है। अगर आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे हैं तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट आपको सर्च कर देना है स्टोरेज। तो यहाँ पे मेरा मोबाइल में अबाउट डिवाइस पे है, तो यहाँ पे मैं अबाउट डिवाइस पे चले जाता हूँ और यहाँ पे देखने को मेरा स्टोरेज, तो स्टोरेज पे मैं क्लिक कर लेता हूँ और सबसे नीचे पे देखने को मिल रहे हैं एसडी कार्ड, तो एसडी कार्ड पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, देख सकते हैं migrate data to SD card, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रांसफर टू एसडी कार्ड, तो आप उसी ऑप्शन पे आ चुके हैं देखिए। और आप यहाँ से मोबाइल के डेटा को एसडी कार्ड में आप ट्रांसफर कर सकते हो। तो डेटा को ट्रांसफर करने के लिए स्टार्ट ट्रांसफरिंग पे आपको क्लिक करना है और इसके बाद इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे अगर आपको सभी डेटा को ट्रांसफर करना है तो यहाँ पे आपको सभी को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे अगर आप फोटो को ट्रांसफर करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको फोटोज वाले पे आपको क्लिक करना है और फोटो को भी यहाँ पे आपको देखने को मिले, देख सकते हैं चार भाग में बटे हुए हैं। देखिए पहले आपको छह मंथ एगो वाले आपको देखने को मिलेंगे, इसके बाद आपको थ्री मंथ से सिक्स मंथ वाले आपको देखने को मिलेंगे, इसके बाद वन मंथ से थ्री मंथ वाले आपको देखने को मिलेंगे और आपको देखने को मिलेंगे वन मंथ वाले। तो आपको जो डेटा को ट्रांसफर करना है उसी को आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाने के लिए सिर्फ एक मंथ वाले फोटो को ही ट्रांसफर करके दिखाऊंगा। और दोस्तों अगर आप चाहे तो सभी को सिलेक्ट करके एक बार में भी आप ट्रांसफर कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक मंथ वाले फोटो को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद स्टार्ट ट्रांसफरिंग पे आपको क्लिक करना है और ये डेटा आपका ट्रांसफरिंग होने शुरू हो जाएंगे। देख सकते हैं ट्रांसफर होने शुरू हो चुके हैं देखिए। तो यहाँ पे आपको वेट करना है और अच्छी तरह से आपको ट्रांसफर होने देना है, नहीं तो आपका सभी डेटा अच्छी तरह से ट्रांसफर नहीं हो पाएगा और फोटो सब क्रैश भी हो सकते हैं। इसलिए आपको अच्छी तरह से आपको ट्रांसफर होने देना है और ट्रांसफर होने के बाद ऑटोमेटिक से यहाँ पे साइंटिक लग जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं इन चारों में साइंटिक लग चुके हैं। तो आप देख सकते हैं ट्रांसफर सक्सेसफुली हो चुके हैं देखिए। और नीचे पे आपको देखने को मिलेगा डन, तो डन पे आपको क्लिक करना है और आप जो डेटा ट्रांसफर किए वो डेटा आपका ट्रांसफर हो चुका है एसडी कार्ड में। तो यहाँ से मैं अभी बैक कर लेता हूँ और एसडी कार्ड में डेटा को दिखा रहा हूँ देखिए। तो फाइल मैनेजर पे यहाँ पे चले जाते हैं और एसडी कार्ड पे यहाँ पे चले जाते हैं, देख सकते हैं। और यहाँ पे डीसीआईएम फोल्डर पे चले जाते हैं और यहाँ पे कैमरा वाला फोल्डर पे चले जाते हैं और यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे सभी फोटो देखिए। तो यहाँ से बैक कर लेता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से बहुत ही आसानी से मोबाइल के डेटा को एसडी कार्ड में ट्रांसफर कर सकते हो। तो यहाँ से मैं अभी बैक कर लेता हूँ। तो आज का वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ घंटी का बटन है उस नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारा हर अपडेट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले। तो चले तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।